अधिकतर छात्रों का मन पढ़ाई करते समय इधर उधर भटकता रहता है। इस समस्या का सामना लगभग सभी छात्रों को करना पड़ता है, जिसके कारण वे परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त नहीं कर पाते हैं। वर्तमान समय में प्रतियोगिता बहुत अधिक है, ऐसे में बच्चों पर दबाव भी अधिक होता है, लेकिन जैसे ही छात्र पढ़ने बैठते हैं उनका मन एकाग्र नहीं होता है। ऐसे में आज हम आपके लिए पाँच बेहतरीन टिप्स लेकर आए हैं, जिन्हें अपनाकर आप अपने दिमाग को इधर उधर भटकने से रोक सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नियमित रूप से किताबें पढ़ने से न केवल आपकी कल्पनाशीलता और याददाश्त में सुधार होता है, बल्कि तनाव दूर करने में भी मदद मिलती है। एक बेहतर पाठक बनने में धैर्य, समय और अभ्यास लगता है और ये गुण आपके समग्र शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने में बहुत मदद कर सकते हैं। आइए आज हम आपको कुछ ऐसे ही टिप्स देने जा रहे हैं जिन्हें अपनाकर आप किसी भी किताब को ध्यान से पढ़ सकते हैं। नंबर वन, किताबें धीरे धीरे पढ़ें। अगर आपने हाल ही में किसी किताब को पढ़ने में रुचि दिखाई है तो उसे धीरे-धीरे और ध्यान से पढ़ें, क्योंकि इससे आपको कहानी को बेहतर ढंग से समझने में मदद मिलेगी। तेजी से पढ़ने से आपके लिए यह समझना मुश्किल हो जाएगा कि आप क्या पढ़ रहे हैं। धीरे-धीरे पढ़ने से एकाग्रता क्षमता भी बढ़ती है। वहीं अगर आपको कोई जानकारी नहीं मिल पा रही है तो कहानी के अंश को फिर से पढ़ें। नंबर टू, पढ़ते समय अपने पास पेन या पेंसिल रखें। पढ़ते समय चीजों को नोट करना आपको किताब को बेहतर और अधिक गहराई से समझने में मदद कर सकता है। इसीलिए किताबें पढ़ते समय अपने पास पेन या पेंसिल जरूर रखें। साथ ही उन शब्दों को नोट करें जिन्हें आप सीखना चाहते हैं और शब्दकोश से उनके अर्थ देखें। साथ ही अपने कुछ पसंदीदा वाक्यों को हाईलाइट करें ताकि आप उन्हें बिना किसी परेशानी के कभी भी ढूंढ सकें। नंबर थ्री, ध्यान भटकाने वाली चीजों से दूरी बनाएं। किताब पढ़ते समय अपने स्मार्टफोन को अपने से दूर रखें, क्योंकि इससे आपके लिए किताब की कहानी पर ध्यान केंद्रित करना मुश्किल हो सकता है। बेहतर होगा कि आप जब भी किसी किताब को पढ़ने बैठें तो अपना मोबाइल दूसरे कमरे में रख लें। इसके अतिरिक्त किताब पढ़ने के लिए हमेशा शांत और अच्छी रोशनी वाली जगह पर बैठें ताकि आप उस कहानी को बेहतर ढंग से समझ सकें। नंबर फोर, जोर से पढ़ने का प्रयास करें। यदि आप अपने पढ़ने के कौशल में सुधार करना चाहते हैं और कहानी को गहराई से समझना चाहते हैं तो इसे जोर से पढ़ें। यह विधि आपको अपना उच्चारण सुधारने में मदद करेगी और यह आपको एक जटिल विषय को समझने में भी मदद करेगी। हालांकि यह प्रक्रिया समस्याग्रस्त हो सकती है। इस तरीके को आप अपने घर पर आसानी से अपना सकते हैं। नंबर फाइव, किताब पढ़ने के उद्देश्य को पहचानें। आपके पढ़ने के पीछे का कारण आपके पढ़ने के तरीके को प्रभावित कर सकता है। आनंद के लिए उपन्यास पढ़ना या काम या स्कूल के लिए किताबें पढ़ना आपको अलग-अलग अनुभव दे सकता है। यदि आप अपने व्याकरण का अध्ययन करना चाहते हैं या अपने उच्चारण का अभ्यास करना चाहते हैं तो एक ऐसी पुस्तक पढ़ें जो आपकी शब्दावली और उच्चारण की गति को बढ़ाए। तो दोस्तों ये थे पांच ऐसे बेहतरीन तरीके जिन्हें अपनाकर आप अपने दिमाग को इधर-उधर भटकने से रोक सकते हैं। ये तरीके आपको कैसे लगे नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।